दोस्तो फाइनली आज की वीडियो बहुत ही कमाल के होने वाले हैं तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट करता हूं सुरु से लेकर आंटेक्स वीडियो को जरू देखें वीडियो को दोस्तो बिल्कुल भी स्क्रिप करके नहीं देगेगा जिस अप्लीकेशन के बारे में दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं उस अप्लीकेशन के जरी से मैक्समम लोन 50,000 रुपे तका ले सकते हैं सिर्फ अधार पैन के साथ अभी कौन से अप्लीकेशन की路 से वरे करती है और किन्सिटिमन लोन सर्विस देने वाली सारे डिडियल के साथ आपकर बताऊगा साथ-साथ इयек भी बताऊगा किस तर से हमें लोन के लिए अब्लाइ करना है इस्टीप इस्टीप आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो चलिए देखते वो कौन से अप्लीकेशन है किस तरह से वर्क करती है दोस्तों मैं हुमीत और आप देख रहे हैं टेक एन और उलाइन शॉलूसन में आपका स्वागत करते हैं चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं मोबाइल नमबर डालेंगे जो आपका वाट्सेप नमबर हो सकता है आप यहाँ पर OTP के जेरे से OTP कोड भी यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर एक लोग इन पासवर्ट बनाएंगे और उसके बाद निचे से समिट करेंगी दोस्तों application के dashboard में देख पाएंगे यहाँ पर basic information आपका requirement है जो कि आपको feel up करना होगा साथ-साथ यहाँ पर देख पाएंगे additional documents है तो हम सबसे पहले बात करने वाले है basic information में क्या कैसी यह details यहाँ पर feel up करना है और यहाँ पर अधार card अपने हाथ में लेती है एक selfie लेंगे और निचे से next करेंगे दोस्तों आप बात आती है personal information के बारे में यानि के personal details आपको set करना होगा जनकारी के लिए मैं आपको बता दूँ अधार card में आपको full name होगा वह ही genuine आप डालेंगे यहाँ पर अपना gender select करेंगे, date of birth बताएंगे, कितने तक आप पढ़े हैं वो आपने detail दीजे, marital status बताएंगे साथ ही साथ यहाँ पर अपना personal email आप डालेंगे, किस state से belong करते हैं और city आप यहाँ पर choose करेंगे दोस्तों आप यहाँ पर बात आती है company के बारे में यानि company detail आपको share करने होगे, यहाँ पर company का नाम बताएंगे, company address बताएंगे, company contact number देना होगा साथ साथ आपना बताना होगे आप किस तरह का work करते हैं, कितने सालों से आप कर रहे हैं और कि आपकी मंत्री income क्या है income का सुरूत बर आपको बताना होगा कि आप किस तरह से आप salary या फिर cash या फिर bank transfer के जिरे से receive करते हैं और आप क्या है salary person या फिर self employee अपने हिसाब से choose करेंगे और नीचे से next करेंगे दोस्तों आप यहाँ पर बात आती है bank account detail आपको share करना होगा जिस भी आप bank account में loan amount create करना हो जाते हैं अपने हिसाब से यहाँ पर bank choose करेंगे, bank account number डालेंगे, IFC code fill up करेंगे पेटियम account अगर आप चलाते हैं तो पेटियम account number आप डाल सकते हैं, यह optional इसे छोड़ भी सकते हैं और नीचे से next करेंगे पर बात आती है face recognition के बारे में यान कि कुछ step आपको follow करने होगे, इनके instruction दिये गए होगे आप यहाँ पर good lighting के साथ आपको selfie लेने होगे, जिसमें कि कोई पीछे से blur नहीं होनी चाहिए, picture आपकी quality अच्छी होनी चाहिए और नीचे से start test करके आपने picture एक ले लीना है दोस्तों यहाँ पर बात आती है setup pin के बारे में, यान कि setup pin आपको security purpose के लिए आपको रखनी चाहिए आप यहाँ पर security question का जबाब देंगे और नीचे से submit करेंगी दोस्तों यहाँ पर security pin generate करने के लिए आप यहाँ पर new pin अपनाएंगे यान कि 4 digit का pin टाइप करेंगे और नीचे से next करेंगी दोबारा pin confirm करेंगी तो दोस्तों final application के dashboard में देख पाएंगे proper तरीके से application form मैंने fill up कर लिया है 100% जैसा के screen के सामने देख पाएंगी दोस्तों आप यहाँ पर बात आती है additional information के बारे में दोस्तों यहाँ पर आपना 3 month का bank statement लगा सकते हैं GST या फिर अधार यिदियोग दाल सकते हैं और यहाँ पर कोई भी other income proof अप्लोड कर सकते हैं दोस्तों जनकारी के लिए मैं आपको बता दूँ अगर आप additional documents submit करते हैं तो हो सकते हैं आपको यहाँ पर maximum higher loan amount मिलने का chance बढ़ जाता है तो दोस्तों file application के dashboard में देख पाएंगे GST cash application द्वारा 3000 रुपए के limits यहाँ पर दिया गया है दोस्तों बात करते हैं loan detail के बारे में loan amount यहाँ पर देख पाएंगे 3000 रुपए की है मेरे bank खाते हम आएंगे 292 रुपए processing fee के अगर हम बात करो 600 रुपए और यहाँ पर GST 18% आपको देने होगी 108 रुपए और आपके interest fee के अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कोई interest fee नहीं लिए जा रहा है और यहाँ पर due amount के अगर हम बात करते हैं 3000 रुपए करना होगा दोस्तों जनकारी के लिए मैं आपको एक बार फिर से बता दूए यहाँ पर 3000 रुपए का loan है और 7 days के लिए loan term आपको मिल रहा है यानि short term के लिए loan दिया जा रहा है लाकि दोस्तों बहुत इक कमाल का application है आप इस application दोवारा instant loan apply कर सकते हैं अपने mobile phone के जरिये से दोस्तों loan apply करने से पहले आप loan agreement एक बार जरूड चेकाओड कर लें उसके बाद यहाँ पर confirmation दे सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अपना security pin डालेंगे जिसमें कि आपका 4 digit का pin होगा और नीचे से confirm करेंगी दोस्तों ऐसे करने से आपकी application प्रोपर तरीके से submit हो जाएगी यानि review में अप्लिकेशन चली जाएगी दोस्तों इस application के जरी से अगर आप लोन लेना जुआदे हैं तो application का link description पार्ट में दे दूँगा तो दोस्तों यह है just cash जो कि instant person loan एप के जरी से यहाँ पर online loan ले पाएंगे सिर्फ अधार पैन के साथ दोस्तों बहुत ही कमाल का application है जाएगा और application को install करिया और loan के लिए apply करिये तो दोस्तों वीडियो बहुत ही कमाल के लेगी होगी तो वीडियो को like and share जरू करेगा क्योंकि इस channel के उपार maximum video live with payment के साथ हमें इसा वीडियो में ला दे रहता हूँ